हेलो एवरीवन, इससे पहले हम प्रूफ कर रहे थे, Theorem कर रहे थे। Theorem में हमने division ring को सपोज किया था और हमने शो किया था कि आर में कोई प्रॉपर ideal नहीं है। अब हम सपोज करेंगे कि आर कोई भी रिंग विद आइडेंटिटी है और इसमें कोई प्रॉपर ideal नहीं है, तो फिर आर फिर एक division ring बन जाती है। ठीक है, हम इसका कन्वर्स अब प्रूव करने जा रहे हैं। तो मैं कंटिन्यू करती हूँ कि सपोज कर लेते हैं, क्या सपोज करते हैं कि हमारे पास R is a ring with identity, is a ring with identity and R has no proper ideal, then, uh, we are to show that, फिर हमने क्या शो करना है कि R is a, uh, division ring, <clears throat> sorry, uh, division ring. अब अगर, अ, अ, हमें पता है कि division ring क्या होती है कि, अ, इस division ring is a ring with identity which in which the multiplicative inverse is hold, मतलब multiplicative inverse of every non zero element exist करना चाहिए division ring में। अब हमारे पास रिंग विद आइडेंटिटी तो है, इसका मतलब है कि हमने अब शो करना है कि, अ, division ring में हमारे पास कोई मल्टीप्लिकेटिव इनवर्सेस जो हैं वो एग्जिस्ट करने चाहिए। अब हम लेट कर लेते हैं कि, अ, कोई भी नॉन ज़ीरो एलिमेंट ए है जो आर से बिलोंग कर रहा है, ठीक है, और we have to show that, मतलब हमने आर्बिट्रेरी एलिमेंट सेलेक्ट किया ना, we have to show that, हमने ये शो करना है कि फिर इसका जो इन्वर्स है ना वो भी आर से बिलोंग करना चाहिए, मतलब इसका इन्वर्स भी फिर एग्जिस्ट करे, ठीक है। तो अब इसमें हमारे पास जो हमने पीछे एक्सरसाइज, अ, शो की थी लेफ़्ट ideal के लिए कि हमारे पास ये इक्वल होता है आर ए के, आर बिलोंग करता है आर से, और हमने इसको कहा था is a left ideal of R, ठीक हो गया। अब हम कहते हैं कि since R has no proper ideal, since हमें पता है कि R has no proper ideal, तो या तो फिर आर जो है वो, अ, सॉरी आर ए, मतलब ये वाला एलिमेंट अब हमने ideal कंसिडर किया ना, तो आर ए या तो ज़ीरो होगा या फिर आर ए जो होगा वो, अ, इक्वल हो जाएगा आर के, क्योंकि यही तो प्रॉपर ideal की डेफिनेशन है, only, uh, zero and itself are its ideal, then we say that it is a proper ideal. तो हम क्या करेंगे, हमें पता है कि आर ए फिर ज़ीरो तो नहीं है, अब ये सोचने वाली बात है कि अच्छा यार ये ज़ीरो है तो है क्यों नहीं है, मतलब ये ज़ीरो, क्योंकि ऊपर हमने ए क्या लिया है, ए हमने नॉन ज़ीरो एलिमेंट लिया हुआ है, ठीक है। तो हमारे पास इसका मतलब है कि आर ए भी फिर ज़ीरो नहीं है। अब आपके माइंड में होगा अच्छा आर में ज़ीरो है, लेकिन वो ज़ीरो है तो फिर वो उसका एलिमेंट है, वो बिल्कुल एम्प्टी नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि आर ए हमारे पास नॉन ज़ीरो है, बिकॉज, इसको मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रही हूँ, because A is not equal to zero. So फिर क्या कंडीशन होगी कि आर ए को इक्वल होना पड़ेगा आर के, ठीक है। अब क्योंकि हमें पता है कि आइडेंटिटी वन बिलोंग करती है आर से, ओके, इसका मतलब है अगर आर में आइडेंटिटी है तो फिर इसका मतलब इस आर में, में भी होगी। ऐसे ही है ना कि अगर मैं इसको, मैंने ये कहा है कि R A is equal to R और आइडेंटिटी इससे बिलोंग करवा दी है, इसका मतलब है, मैं यहाँ पे लिखती हूँ, then that means there exist कोई बी एलिमेंट आर से बिलोंग करेगा सच डैट कि क्या कंडीशन होगी कि बी ए से मल्टीप्लाई हो और वो वन दे, क्योंकि अगर इसमें है और फिर ये आर ए के इक्वल है तो फिर इसमें भी होगा, because if one is there then it must belong to there because both of these are equal, ठीक है। तो फिर हमने क्या किया कि कोई हमने कहा कि बी होगा आर में कि हम बी ए करेंगे तो वन आ जाएगा। अब ये कंडीशन तो यही नहीं होगी कि कोई भी अगर हमारे पास एलिमेंट है और कोई एलिमेंट उससे मल्टीप्लाई होकर वन दे रहा है तो वो उसका इन्वर्स है, तो हम कहेंगे, कहेंगे कि B is inverse of A in R. अब हमने क्योंकि एलिमेंट लिया था since A was arbitrary element, तो ये condition, so condition hold for A belongs to, हमने ए किससे बिलोंग करवाया था, हाँ आर से, A belong to R was arbitrary element, so condition holds for every non zero element element. तो हमने जो प्रूव करना था वो आप आगे लिख दीजिएगा, तो वो हमने प्रूव कर दिया, ठीक है। <clears throat> कि हमने क्या किया, हमने आर को रिंग सपोज किया विद आइडेंटिटी और उसमें हमने कहा कि उसमें कोई प्रॉपर आइडियल नहीं है। अब हमने शो करना था कि वो डिवीजन रिंग है। डिवीजन रिंग की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग उसको रिंग विद आइडेंटिटी होना चाहिए और हर नॉन जीरो एलिमेंट का इन्वर्स एग्जिस्ट करना चाहिए। रिंग विद आइडेंटिटी तो थी, हमने इन्वर्सेस को शो करना था। हमने सपोज कर, हमने कहा कि अगर कोई नॉन जीरो एलिमेंट आर से बिलोंग करता है तो उसका इन्वर्स हमने उसमें शो करवाना है, ठीक है। यानी कि we are to show that, sorry we are to शो, या फिर मैंने आगे भी लिख दिया है कि we have to show that, ठीक है, ये भी आ सकता है। तो इसका मतलब है कि हमने आ, आ, कोई ए इनवर्स उसमें बिलोंग करवाना था, हमने लेफ्ट ideal की डेफिनेशन जो हमने एक्सरसाइज की उसको यूज़ किया उसके अंदर। उसके बाद हमने आ, कहा कि अच्छा अगर आ, मतलब ये डेफिनेशन है तो आर ए ज़ीरो के इक्वल होगा या आर ए आर के इक्वल होगा। देन हम आगे प्रोसीड किए तो हमें एंड पे रिजल्ट ऐसा मिला कि दो एलिमेंट को मल्टीप्लाई करके वन आ रहा था, इसका मतलब है कि बी फिर ए का इन्वर्स है। तो हमने प्रूव कर दिया कि अगर ये आर्बिट्रेरी एलिमेंट के लिए ट्रू है तो ये फिर कंडीशन हर एलिमेंट के लिए ट्रू होगी। तो इस तरह से हमारी रिक्वायर्ड कंडीशन के वो डिवीजन रिंग भी होगी, प्रूव हो गई। आई होप ये क्लियर हो गया होगा। Thank you.